फ़ड़ा खबरों के बाद अब आपके सामने एक बड़ी खबर रख देते हैं, बड़ी खबर आ रहे हैं, कॉंग्रेस महासचिप प्रियांका गांधी के पती जौबर्ट वॉड्रा को लेकर अग्रिम जमानत को लेकर सुनवाई होने वाली है आज पट्याला हाउस कोट में, मनी लॉड्रिंग के केस में दिली की पट्याला हाउस कोट में होगी है सुनवाई, वॉड्रा के करीबी सहयोगी कहाए जाने वाले मनोज अरोड़ा के खिलाफ एडी ने मनी लॉड्रिंग के केस दर्ज किया है, और इस पूरे मामले पर आपको बताएं कि अरोड़ा को कोट से 6 फरविल तक के लिए गिरफतारी से अंतरिम राहत मिल चुकी है, बड़ी खबर रोबर्ट वॉड्रा को लेकर है, आज पट्याला हाउस कोट में होनी है सुनवाई, मनी लॉड्रिंग के मामले पर रोबर्ट वॉड्रा की अग्रिम जमानत अर्जी पर सुनवाई आज हो सुनवाई होने वाली है, वॉड्रा की बहत तरीबी सहयोगी करे जाने वाले मनोज अरोडा के खिलाफ, एडी ने मनी लॉड्रिंग का केस दर्ज किया, और अब बताएं कि इस पूरे मामले में अरोडा को कोट से 6 फरविल तक के लिए गिरफतारी से अंतरिम राहत मिल चु लंडन के ब्राइंस्टन स्कॉर में भी संपत्ती खरीदने का मामला है, कई जगों पर रॉबर्ट वॉड्रा के नाम की संपत्ती है, इसी को लेकर एडी का श्टिकंजा जो उन पर कसा हुआ है, और आज पतियाला हाउस कॉर्ट में होनी है, एहम सुनवाई, लंडन की बात मनी लॉड्रिंग के मामले में फसे हुए हैं, मेरे सही होगी आशीश सिन्हा जुडगे हैं और जानकारी के सार इस बड़ी ख़वर पर, आशीश आज का दिन बड़ा है, रॉबर्ट वाडरा के लिए क्योंकि पतियाला हाउस कॉर्ट में होनी है, सुनवाई यही है कि आप सुवा फॉस्टाप में ही स्याचिका पर सुनवाई हो सकती है, दरसल मनी लॉड्रिंग का ये पूरा मामला बाडरा के करीबी सहयोगी मनोज अरोडा से जुड़ा हुआ है, इसी मामले में बाडरा ने गिरफ्तारी से बशने के लिए कोट का रुप किया है, जरसल बाडरा के करीबी सहयोगी कहे जाने माले मनोज अरोडा के खिलाफ एडी ने मनी लॉड्रिंग का के दर्श किया है, इस मामले में अरोडा को कोर्स से पहले ही 6 परवरी तक के लिए गिरफ्तारी से अंत्रिम राहत बिल चुकी है, जरसल ये पूरा मामला लंडन के एक पौपटी को लेकर है, जिसकी कीमत तक्रीवन सक्वा करोड रुपे है, जो मनी लॉड्रिंग से जिसका सीधा सीधा लिंक है, इंतजार दसुए पश्टासा करना होगा जब पट्याला हाउस कोट याचिका पर सुनवाई करेगा। के खिलाफ एडी ने मनी लॉड्रिंग का केस दर्ज किया है, इस मामले में अरोडा को कोट से 6 फरवरी तक के लिए गरफतारी से अंतरिम राहत मिल चुकी है, तो अब जो कि रोबर्ट वाडरा की तरफ से बात है कि उन्होंने अंतरिम इंटरिम बेल के लिए अंतरिम जमान के पहले ही अपनी अगरिम जमानत के लिए याचिका दाखिल की है, बोपर दो बजे सुनवाई होने की बात है अगरिम जमानत याचिका पर, जो कि रोबर्ट वाडरा की अगरिम जमानत पर आज सुनवाई होने वाली है, प्वाडरा आगरिम जमानत याजका के लिए जाते हैं उन्हें ये जमानत उनकी मनजूर हो या ना हो या अदालत के विवेक परता है होता है लेकिन दोनों ही स्थितियों में इस क्रूशल मॉमेंट पर विपक्ष के पास भुनाने का एक मौका तो आ ही जाता है सिल्सलेवार बताएं कि जमानत याजका पर सुनवाई कब है क्या होगा और उसके क्या दोनों पार्टियां विपक्ष और पश किस तरह से देख रहे हैं देखिया राजीव सुत्र बता रहे हैं कि दो बजे करीब इस मामले पर सुनवाई हो सकती है और जिस तरह से राजीव जैसा कि आप जानते हैं कि मनी लांडरिंग का मामला वाडरा के करीबी सेयोगी मनोज अरोडा से जुड़ा हुआ है और इसी मामले में वाडरा ने गिरफतारी से बचने के लिए कोट का रूख किया है साथ तोर पर इसको लेकर सियासत भी तेज होगी लेकिन ये देखना काफी मौतफूर्ण है कि इस पर कोट क्या फैस्टा लेती है और मुल मामला जैसा कि आप जानते हैं ये मामला लंदन के 12 ब्राश्टन अस्क्वाइर 19 लाख पॉंड यानि 17 कोड़ रुपए की पुरपटी की खरीदारी में कथित मनी लॉंडरिस से जुला हुआ है और इडी का दावा है कि इस संपति के माली कोई और नहीं बलकि रोबट बाडरा है और कहीं नहीं कहीं किस तरह से मनोज अरोडा पर सिकंजा कसा है भले ही उन्हें छे परवरी तक उन्हें अंत्रिम जमानत दी गई है और इसी को ध्यान में रखते हुए रोबट बाडरा जो है पटियाला कोट का रूप किया है राकिश कुमार सिंग बहुत साधर सी बात है अगर कोई अगरिम जमान के अचकाल के लिए जाता है तो ये माना जाता है कि उस इस बात का अंदेशा करीब करीब हो चुका है या तो अपने वकीलों के जरीए खुद भी केस के दस्तावेस देखते हुए कि उसकी गिरफतारी हो सकती है तो क्या ऐसा लगने लगा है रोबर्ट बाडरा को या उनके पक्षकों की इस मामले में प्रोसीकुशन उनकी गिरफतारी के लिए आगे बढ़ सकता है तो क्या देखिए जिस तरह से एडे का सिकंजा कस रहा है उसे कहींने कहीं साफ है कि रोबर्ट बाडरा पर आने वले समय में सिकंजा कस है क्योंकि मनोज रोडा ये रोबर्ट बाडरा के काफिकρι आपक यह उस तरह से एडे ने जो मनी लॉंडरिंग का जो उसमें जो सुत्र निकाला है कहीं ने कहीं उससे जो रास्ते निकलते हुए दिख रहे हैं उसमें कहीं ने कहीं रोबर्ट बाडरा से जुड़ा हुआ दिख रहा है और ऐसी सिति में आने वाले समय में रोबर्ट बाडरा पर सिकन जा कसेगा और इसी क को धियान में रखते हुए रोबर्वर बाडरा जो है पटीयला कोट का रुख किया है अभी देखना कावि मत्पून है कि पटीयला कोट सिठvan क्या न जमानत ऐसे कुछ जायए पना स also ऐस दिरबाद इस सुछेरा अपती है लिए वह दो मंदा जरूर्प करनाने की कोशिश की जाएगी क्योंकि 2019 का चुनाव ठीक सामें है। बहुत शुक्रिया राकिश कमार से इस तमाम जानकारी के लिए।